So hey guys what's up welcome back to our channel और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने vivo phones में apps को कैसे हाइड कर सकते हो। तो vivo phones का थोड़ा सा अलग सिस्टमेटिक फंडा है जो कि बाकी सारे फ़ोन से डिफरेंट है। और इस फ़ोन्स में आपको ऑलरेडी ऐसा सॉफ्टवेयर्स मिल जाते हैं जो कि ऐप्स को हाइड कर देते हैं। मतलब आपको बाहर से कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं डाउनलोड करने की ज़रूरत है, कोई ऐप्स नहीं डाउनलोड करने की ज़रूरत है जो कि आप खुद ही vivo phones में ऑटोमेटिकली जो कि अवेलेबल हैं। तो ये स्टेप कैसे करेंगे, ये सारे आप अगर apps hide करना है तो कैसे हाइड करेंगे, मैं एक वीडियो के थ्रू मैं आपको बता रहा हूँ और वीडियो को देखने के लिए आप मेरे स्क्रीन रिकॉर्डिंग चेकआउट कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ये रही।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं और ये सारे ऐप्स जो हैं वो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो हम इन्हीं कुछ ऐप्स को हाइड करने वाले हैं, हाइड करके आपको बताएँगे और फिर ये हम आपको बताऊँगा कि कैसे ये वर्क करता है। तो सबसे पहले बात, अगर आपको एक एप्लीकेशन ढूंढना है ऐप मैनेजर करके, अगर आपको नहीं मिल रहा है, आई मैनेजर करके, सॉरी, सो आपको अगर नहीं मिल रहा है तो आप ऐप मैनेजर सर्च कर सकते हैं और वहाँ पर अगर आप स्लाइड राइट करेंगे, डाउन करेंगे, तो यहाँ पर को आपको देख सकते हैं आई मैनेजर करके एप्लीकेशन है। तो अगर ये इंस्टॉल नहीं हो तो आप कर लेना, ठीक है। और अगर ऑलरेडी इंस्टॉल होता है vivo के फ़ोन्स में तो आपको यही एप्लीकेशन को ओपन करना है, या फिर बाय मिस्टेकली आपने डिसेबल कर दिया हो तो उसको जा कर के एनेबल कर लेना। तो अब आपको एक पिन लॉक सेट करना है जो कि मैंने ऑलरेडी सेट करके रखा है, तो यहाँ पर मुझे पिन लॉक ये पूछ नहीं रहा है। तो हाइड ऐप अगर आपको कोई करना है या फिर ऐप इनक्रिप्ट भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। इनक्रिप्ट का मतलब होता है आप उसमें पासवर्ड और लगाना चाहते हैं या फिर फिंगरप्रिंट लगाना चाहते हैं, उसे क्लोजली एक बंद करना चाहते हैं, लाइक that. सो यहाँ पर यही डिफरेंसेस मिलने वाले हैं, बट हमने हाइड ऐप्स की बात की है तो आपको हाइड ऐप पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद आप चेकआउट कर सकते हैं हमने कितने सारे apps hide करके रखे हैं ऑटोमेटिकली। तो जो जो एप्लीकेशन मैंने आपको बोला था, जैसे कि व्हाट्सअप हो गया, पेटीएम हो गया, एक्सेल हो गया, ये सब हम एप्लीकेशन आपको हाइड करके बताने वाले हैं। और बस इतना ही काम है और बहुत ही आसानी से आप अपने ऐप्स को हाइड कर लेते हैं और बाकी बाहर कोई एप्लीकेशन की आप यूज़ भी नहीं करते हैं। तो दैट्स इट, इतना ईजी है ये। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, कोई बात नहीं, डिसलाइक भी कर देना अगर अच्छी नहीं लगे तो। बाय बाय। तो यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं कि आपने कौन से कौन से apps hide किए हैं। आप उसे बिना आई मैनेजर के जा कर के भी खोल सकते हैं। पासवर्ड अगर आपको पता होना चाहिए, अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, यहाँ पर आपको अलग प्रोसेस करना पड़ जाएगा। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना। Bye bye.